हेलो गाइज तो हम पहुंच चुके हैं गोडों की रेस शुरू होने वाली है यहाँ पे दाव लगता है गोडों पे और मैंने दुबई होर्स राइडिंग में शेहनास गिल की फ़नी कमेंटरी वीडियो देख हस हस कर बागल हो जाएंगे आप किस तरीके से भई शेहनास ने वागई में हस्ते पे मजबूर कर दिया है अपनी कमेंटरी से चलिए आपके बता दे पूरी बात एक बात तो कहना तैय है अगर शेहनास यहाँ पे कमेंटरी करने लग जाएं तो लोग तो बस हस्ते रहा जाएंगे होर्स राइडिंग पे कम ध्यान देंगे और शैनास की कुछ कमेंटरी ही ऐसी आती है तो दोस्तों दरसल शहरांस फिलाल दुबाई में है और वहाँ पे एक होर्स राइडिंग मैश देखने वो गई थी जहां से वो कमेंटरी कर रही है जी हाँ, शैनास कहती है कि यहाँ पे बहुत जादा गर्मी है और यहाँ पे होर्स राइडिंग शुरू होने वाली है लेकिन जो मेरा घोड़ा है वो नहाने गाया है क्योंकि यहाँ पे इतनी गर्मी हो रही है कि उसे बहुत पसीना आ रहा है हैलो गाईज तो हम पहुंच चुके हैं गोड़ों की रेस शुरू होने वाली है यहाँ पे दाव लगता है गोड़ों पे और मैंने तीन नंबर गोड़े पे है जो दाव लगाया है मेरा गोड़ा नहाने गया है उसको बहुत ज़्यादा पसीन न आ था क्योंकि सीधा जो देखो सन है न बहुत गर्मी है यहां पर अभी आएगा गोड़ा देखना आप कितने पैसे लगा है आप ने गोड़े मैंने डेड़ सो रगा दिया यह तो बहुत ज्यादा लगा दिया अपने सो अरपे में तो हमारे गिड़ा लगता है गोड़े का उदर इंडिया में अप क्या इधर नहीं मेरे वाला गर्ल्फ्रेंड गूड़्फ्रेंड भनाता मेरे वाले बहुत ही लएक लड़की उस पर मर गोड़िया उस पर मरती है तो इसको इधर कोई इंटरेस्ट निया उसको सिर्फ अपने काम से मतलब है उसका सीधा फोकस है अपना जो फिर मुझे लगता है मेरा भूदा तो ना हार जाएगा हा तू देख तो सही है भी है's उसका बन्ता क्या है मेरे भाला गोरा उसको देख मेरा गोरा यहां पर ओगा ना जब तेरे यहां से चलना शुरू होगा ंए अग्ट धरीका डूंड लिया क्या मैंने अपने वले घोडे को आपके गोडे की पूच के सथ पूच मांद देनी हैं चाहिए किसीटिया लगाते हो जाए पर आपके गोडे के साथ ही जाएगा लेकिन रहेगा पीछे ही सारी उमर किसीटिया ही लगाता रहेगा